Welcome to GlamWorldTalks. कल MunawarFaruqui जो हैं इलो इलो ऐप पर लाइव आए थे और वो लाइव जब आए तो उन्होंने लाइव के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। MunawarFaruqui ने इलो इलो ऐप के अपने लाइव में इंडिया में किसी भी सेलिब्रिटी के द्वारा सबसे ज़्यादा highest number of live audience का रिकॉर्ड तोड़ा। MunawarFaruqui के लाइव में आठ लाख पैंसठ हज़ार से ज़्यादा लोगों ने हिस्सा लिया और इस लाइव में MunawarFaruqui ने कई सारी चीज़ों पे बात की और उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट मुद्दे थे जिस पे कि काफ़ी सारे लोग उनका व्यू जानना चाहते थे कि MunawarFaruqui उस पर क्या कहते हैं। उसमें दो तीन इंपॉर्टेंट इशू हैं। पहला है AnjaliArora का। आप सबको पता है कि AnjaliArora जो है लॉकअप में munawar के साथ खेली थी। munawar ने उसका हाथ पकड़ के उसको बहुत आगे तक लेके गया। लास्ट में अंजलि ने munawar को धोखा दिया और उसके बाद भी MunawarFaruqui जो है वन साइडेड लॉकअप जीता। और उसके बाद अभी जब MunawarFaruqui bigg boss 17 में था तो AnjaliArora ने बहुत सारे उल्टे सीधे बयान दिए MunawarFaruqui के खिलाफ में। तो इस पे MunawarFaruqui ने आज तक कभी कुछ रिएक्शन नहीं दिया था। फर्स्ट टाइम MunawarFaruqui ने इस बात पे अपना रिएक्शन दिया है। तो कल के लाइव में MunawarFaruqui ने इस पे बात की। उसके अलावा बहुत सारे फैंस हैं वो जानना चाहते हैं कि क्या MunawarFaruqui और MannaraChopra, खास करके जो Munara वाले फैंस हैं, क्या MunawarFaruqui का MannaraChopra के साथ कोई म्यूजिक वीडियो देखने को मिलेगा उन्हें? इस पर MunawarFaruqui ने एकदम से बेबाकी से अपनी राय रखी। उसके अलावा MunawarFaruqui आपको आजकल हर जगह अलग-अलग पार्टियों में दिखते हैं और MunawarFaruqui के साथ जो भी लड़की दिखाई देती है, उनकी कोई फ्रेंड हो, कोई रिलेटिव हो, जो भी लड़की आके MunawarFaruqui के साथ दिखती है, लोग जो है एक कनेक्शन ढूंढने लगते हैं और लोग ये जानना चाहते हैं कि अभी MunawarFaruqui का स्टेटस क्या है, क्या वो सिंगल हैं या किसी को डेट कर रहे हैं। और जैसा कि, अ, उनका बेटा अब उनके साथ रहता है, उनकी एक्स वाइफ जो है ऑलरेडी किसी और से शादी कर चुकी है, तो MunawarFaruqui का अभी शादी को लेके क्या प्लान है, इस पर MunawarFaruqui ने अपनी बात रखी। तो आज की हम इस वीडियो में इन तीन चीज़ों पे हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम AnjaliArora के मैटर पे देखते हैं कि MunawarFaruqui ने क्या कहा, आइए देखते हैं।
अ, देखिए इसमें इसमें बहुत क्लियरली मैं बोलता हूँ कि अ, ज़रूरी नहीं है कि आप अ, आपके जितने भी दोस्त हैं वो आपके साथ खड़े रहे या आप दुनिया को लगता है अपने दोस्त है।
उस पे आपका क्या कहना है?
और रही बात अंजलि की, तो मैंने अ, उसका interview का रील में कहीं पे देखा एंड अ, मैं यही सोच रहा था, मैं बोला ये क्या है, मतलब मैंने आपका कुछ बिगाड़ा नहीं है, अ, मैंने आपको कोई ऐसा नुकसान नहीं कर दिया या आपके साथ ऐसा कुछ नहीं कर दिया, तो आप ये बातें इस तरह क्यों बोल रहे हो। बट फिर पढ़ना नहीं है जिन चीज़ों में, उन चीज़ों को ज़्यादा एंटरटेन करके फ़ायदा नहीं। आ, बोलते हैं ना कि क्या कोई चीज़ों का मतलब नहीं है, बट इंटरनेट पे सबको आके अपना ज्ञान देना होता है। तो मैं बहुत चिल हूँ इस मामले में कि जो सपोर्ट करते हैं, जो जानते हैं, जो पर्सनली प्यार करते हैं, वो हमेशा सपोर्ट करते हैं।
तो सुना आपने, MunawarFaruqui ने क्लियरली ये कहा कि मुझे भी ये सरप्राइजिंग लगा कि मैंने उस लड़की का कुछ बिगाड़ा नहीं, मैंने उसके बारे में कभी कुछ गलत बात नहीं की, फिर भी वो मेरे बारे में इतनी उल्टे सीधी बात क्यों कर रही है। जिन लोगों ने लॉकअप देखा है उनको तो पता होगा, लेकिन जिन लोगों ने लॉकअप नहीं देखा उनके लिए हम एक बार ब्रीफ में आपको बता देते हैं। लॉकअप में MunawarFaruqui, AnjaliArora दोनों डे वन से अंदर जाते हैं शो के अंदर। MunawarFaruqui डे वन से ये क्लियर करता है कि उसकी बाहर कोई गर्लफ्रेंड है, उस समय नाजला munawar की गर्लफ्रेंड थी। उसके बाद AnjaliArora भी बताती है कि बाहर उसका आकाश नाम का कोई एक बॉयफ्रेंड है। अंदर में munawar की जो तीन दोस्त थी वो साइशा शिंदे, पूनम पांडे और AnjaliArora, ये तीनों munawar को उसकी गर्लफ्रेंड को लेके थ्रू आउट टीज करते हैं। उसी बीच में munawar और अंजलि की दोस्ती भी होती है और उस दोस्ती के दौरान munawar को ये लगता है कि अंजलि के साइड से शायद में भी कुछ और तरह की फीलिंग डेवलप हो रही है। munawar उसको बिठा के और क्लियर कट एकदम साफ शब्दों में उसको समझाता है कि देख, इस ऐसे माहौल में जब यहाँ पे अब बाहर से हम पूरे डिस्कनेक्टेड हैं तो इस तरह की कोई फीलिंग आ सकती है, लेकिन एक बात तू समझ, ये फीलिंग जो है टेम्पररी है, ये रियल फीलिंग नहीं है। अगर ऐसी कोई फीलिंग है और मेरा बाहर कोई इंतज़ार कर रहा है तो ऐसा बिल्कुल भी मत सोचना। तो ये बात एकदम से MunawarFaruqui ने उसके मुंह पर भी क्लियर कर दी थी। उसके बाद वाइल्ड कार्ड की तरह प्रिंस नरूला आते हैं, वो भी एकदम से क्लियर कट अंजलि से पूछते हैं और कहते हैं तेरा तो है ना बाहर बॉयफ्रेंड, तो फिर इस तरह की तू क्यों इस तरह की बातें होती है, तू अपने साइड से भी क्लियर रख। पर उसके बाद घर के अंदर एक मीडिया राउंड होता है और जब मीडिया AnjaliArora से सवाल पूछती है कि क्या आपकी तरफ से कभी भी munawar के लिए कोई रोमांटिक फीलिंग रही है, तो वहाँ पर AnjaliArora उसको हाँ बोल देती है। पर फिर भी उस समय भी MunawarFaruqui से भी पूछा जाता है, munawar बोलता है नहीं, मेरे लिए सिर्फ और सिर्फ दोस्त है, मेरे अंदर कभी किसी भी टाइम पे एक मोमेंट के लिए भी फ्रेंडशिप से ज़्यादा कोई फीलिंग नहीं आई है और ये बात मैंने बार बार अंजलि को क्लियर भी किया है। तो वहाँ से munawar और अंजलि का मैटर एकदम क्लियर है। munawar ने कभी उसको कुछ फॉल्स होप नहीं दिया, कुछ वैसी प्रॉमिस नहीं की। और उसके बाद जब MunawarFaruqui को प्रिंस के आने के बाद MunawarFaruqui को जब धोखा देती है AnjaliArora, उसके बाद से MunawarFaruqui थोड़ा अंजलि से कटने लगता है, क्योंकि वो टिकट टू फिनाले टास्क था और उसमें बहुत बड़ा धोखा देती है अंजलि। और उसके बाद MunawarFaruqui आजमा फल्ला और बाकी लोगों से ज़्यादा बात करने लगता है और AnjaliArora से धीरे धीरे डिस्टेंस मेंटेन करने लगता है। फिर उसके बाद घर में फैमिली वीक होता है। फैमिली वीक में सदाकत आके munawar को क्लियरली बता देता है, क्योंकि जिस दिन फैमिली वीक हुआ था उसी दिन ही माँ बहन की गाली जो है AnjaliArora ने साइशा और पूनम के सामने munawar को दिया था। ये बात munawar को पता नहीं थी, लेकिन जैसे ही सदाकत आए उन्होंने ये बात बता दी थी और अंजलि की माँ ने भी उल्टे सीधे घर के अंदर जाके बयान दिए। अंजलि को बोला कि तेरे वोट्स जो हैं वो munawar को जा रहे हैं, munawar के तो कोई फैंस ही नहीं है, सारे तेरे फैंस हैं जो कि munawar को वोट देते हैं। तो इस तरह की बातें जब munawar को बाहर आके पता चली और उसने सारे क्लिप देखे तो उसने ये फैसला किया कि वो अंजलि के साथ बातचीत नहीं रखेगा, वो एक रिस्पेक्ट मेंटेन करेगा। MunawarFaruqui ने उसके बाद जितने भी interview दिए उसमें अंजलि के लिए हमेशा अच्छा बोला, कभी कुछ बुरा नहीं बोला, लेकिन उसने दोस्ती भी नहीं रखा, जो कि बिल्कुल भी जायज़ है। किसी भी सेल्फ रिस्पेक्ट वाले इंसान को अगर पता चलेगा कि किसी पब्लिक प्लेटफॉर्म पे उसको किसी ने माँ बहन की गाली दी है तो वो इंसान कभी उसके साथ कॉर्डियल नहीं रह सकता। लेकिन MunawarFaruqui ने कभी भी उसको डिसरिस्पेक्ट नहीं किया। इवन bigg boss 17 में लाइव फीड में एक बार हमने देखा था कि चिंटू munawar से अंजलि के बारे में पूछता है कि अंजलि जो है वो कैसी थी, तो munawar ये बोलता था कि अच्छी लड़की थी वो, काफ़ी, अ, मतलब स्टार्टिंग में उसको गेम नहीं समझ में आता था, पर बाद बाद में तो वो बहुत अच्छी हो गई थी, उसने तो मेरे साथ भी गेम कर दिया था। तो MunawarFaruqui ने अच्छा ही बोला हमेशा कि अच्छी लड़की है, कभी भी ऐसा अंजलि के बारे में बुरा नहीं बोला। फिर अचानक से AnjaliArora इस बार bigg boss 17 में वाइल्ड कार्ड आना चाहती थी, लेकिन मेकर्स को आयशा खान के रूप में एक बेटर वाइल्ड कार्ड मिल गया जो कि munawar का गेम और ज़्यादा ख़राब कर सकती थी। तो AnjaliArora की जगह आयशा खान को लेके आ गए और जब munawar पे एलिगेशंस लगने शुरू हुए तो AnjaliArora ने अपनी तरफ से एलिगेशन लगाना शुरू कर दिया कि MunawarFaruqui जो है लड़कियों का इस्तेमाल करता है, जबकि फैक्ट ये है कि लड़कियां MunawarFaruqui का इस्तेमाल करके टॉप 5 में, टॉप 2 में, टॉप 3 में पहुंचती हैं। MunawarFaruqui ने कभी किसी लड़की का इस्तेमाल नहीं किया। तो इस पर MunawarFaruqui ने बहुत सही और सटीक अपना जो रिस्पॉन्स आपने जो सुना अभी उसमें दिया कि मैंने तो कभी उसका कुछ बिगाड़ा नहीं, मैंने उसके साथ कुछ किया नहीं, फिर वो ऐसी बात क्यों कर रही है मुझे समझ में नहीं आया। लेकिन एनीवे दुनिया में सारे लोग आपको प्यार नहीं कर सकते, कुछ आपको प्यार करने वाले होते हैं तो कुछ आपको हेट करने वाले भी होते हैं। AnjaliArora के केस में तो हम सिर्फ इतना कह सकते हैं कि अंगूर खट्टे हैं, वो MunawarFaruqui को चाहती थी पर MunawarFaruqui उसको नहीं मिला, तो अभी अंगूर खट्टे हैं वाली बात है कि वो बुराई कर रही है। पर आयरनी ये है कि जब लॉकअप खत्म हुआ तो AnjaliArora खुद अपने बॉयफ्रेंड आकाश के साथ जो है अलग-अलग हिल स्टेशन पे, अलग-अलग होटल्स में अपने फ़ोटो वीडियो शेयर करती थी, उसका बॉयफ्रेंड शेयर करता था। तो अंजलि तो खुद एक रिलेशनशिप में थी, फिर उसको MunawarFaruqui से क्या एक्सपेक्टेशन थी। एनीवे वो उसका मैटर, अभी MunawarFaruqui का हाइप चल रहा था, वो बिग बॉस में था, तो सोचा इसी बहाने मैं भी थोड़ी सी इंटरव्यूज़ दे दूं, थोड़ा सा अपना हाइप क्रिएट कर दूं। तो AnjaliArora ने मे भी इस कारण से एलिगेशंस उल्टे सीधे लगाए जो कि कहीं से भी 1% भी सच नहीं थे। अब हम आ जाते हैं दूसरे टॉपिक पे। कल के लाइव में एक फ़ैन ने MunawarFaruqui से पूछा कि क्या आप MannaraChopra और अभिषेक के साथ कोई म्यूजिक वीडियो या किसी प्रोजेक्ट में दिखाई देंगे, तो उस पर MunawarFaruqui ने क्या कहा, आइए सुनते हैं।
क्या मतलब Mannara और अभिषेक के साथ कोई सॉन्ग वीडियो देखने को मिलेगा क्या आगे?
भाई मेरा एक सॉन्ग आ रहा है हिना के साथ एंड I think अभी वो एक ही आ रहा है। और मैं बहुत ज्यादा म्यूजिक वीडियोस नहीं करने वाला हूँ क्योंकि स्टैंड अप वगैरह बहुत आ रहा है और उसके अला, अलावा डिफरेंट चीजें आ रही है, तो I don't think कि आपको देखने मिलेगा।
तो आप लोगों ने सुना, इसका मतलब साफ है कि जितने भी MunAra वाले फैंस हैं उनका Moye-Moye हो चुका है, क्योंकि MunawarFaruqui ने साफ-साफ बोल दिया कि उनका Mannara या अभिषेक किसी के साथ भी आपको कोई प्रोजेक्ट देखने को नहीं मिलेगा। वो इसलिए क्योंकि MunawarFaruqui का आप सबको पता है कि अभी hina khan के साथ एक वीडियो आने वाला है, म्यूजिक वीडियो, जिसकी शूटिंग कोलकाता में हुई है। उसका पूरा बीटीएस जो है, जितने भी बिहाइंड द सीन्स के फुटेज वगैरह थे, उसका एक वीडियो हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं अपने चैनल पे। और MunawarFaruqui ने ये बताया कि वो म्यूज़िक वीडियो पे बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करना चाहते, वो बहुत ज़्यादा म्यूज़िक वीडियो करना ही नहीं चाहते। उनके स्टैंडअप्स हैं, वो अपने स्टैंडअप के शोज़ करने वाले हैं। उसके अलावा MunawarFaruqui ने अपने Twitter के लाइव में बताया था कि उसके जो एक वेब सीरीज है जिसके दो एपिसोड munawar ने लिखे हैं वो रिलीज़ होने वाला है, और MunawarFaruqui एक पूरा का पूरा वेब सीरीज जो है खुद से लिख भी रहे हैं। तो MunawarFaruqui के दूसरे प्लान्स हैं वो म्यूज़िक वीडियो और बिग बॉस जो कंटेस्टेंट्स की तरह की निकलने के बाद बस दो चार म्यूजिक वीडियो किए और उसके बाद गायब हो गए। MunawarFaruqui वैसा सेलिब्रिटी नहीं है, MunawarFaruqui बहुत ही टैलेंटेड आदमी है। तो उनके स्टैंडअप्स हैं, उनके खुद के रैप सॉन्ग्स हैं, उनके अभी वेब सीरीज़ लिख रहे हैं, कुछ उनके और प्लान्स हैं। इसकी वजह से सिर्फ और सिर्फ MunawarFaruqui को आप Mannara या अभिषेक के साथ नहीं देखेंगे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि MunawarFaruqui Mannara को दोस्त नहीं मानता या उसके साथ बातचीत नहीं है। MunawarFaruqui को आपने देखा होगा कि अभी जो रीयूनियन पार्टी हुई उसमें भी Mannara के साथ अच्छे से मिला। उससे पहले जो अभिषेक ने पार्टी दी थी उसमें भी Mannara के साथ MunawarFaruqui बहुत ही अच्छे से ही मिला था। तो इनकी बातचीत है, दोस्ती है, पर यह है कि कोई म्यूज़िक वीडियो तो अब नहीं करने वाला। अगर कोई वेब सीरीज़ हो या कोई मूवी हो या कुछ उस टाइप का कुछ अलग प्रोजेक्ट हो जिसको कि MunawarFaruqui और MannaraChopra को साथ में ऑफर हो और MunawarFaruqui को प्रोजेक्ट अच्छा लगे, उसमें दम लगे, तो ज़रूर काम कर सकते हैं साथ में। लेकिन हाँ, म्यूज़िक वीडियो में तो Mannara और munawar को आप लोग साथ नहीं देखने वाले। ये बात MunawarFaruqui ने एकदम से क्लियर कर दिया है। इसके बाद हम थर्ड पॉइंट पे आ जाते हैं। थर्ड पॉइंट बहुत ही क्लियर कट क्वेश्चन था कि उनका अभी रिलेशनशिप स्टेटस क्या है, क्या उनका किसी के साथ अभी वो डेट कर रहे हैं या उनकी कुछ शादी की प्लान है। उस पर munawar ने क्या कहा, आइए सुनते हैं।
पर पता ही तो सबको अब शादी कर रहे हो तो कब कर रहे हो, कोई स्कोप है किसी का लड़कियों का कि?
नहीं भाई, अभी अभी मैं अ, काफी ज्यादा सिंगल हूँ और अभी तो मैं कोई शादी का इरादा नहीं है फिलहाल।
तो सुना आपने, MunawarFaruqui ने साफ-साफ शब्दों में कहा कि वो अभी एकदम पूरी तरह काफ़ी सिंगल हैं और MunawarFaruqui का अभी किसी भी लड़की के साथ कोई स्टेटस नहीं है, कोई भी लड़की उनकी अभी गर्लफ्रेंड नहीं है। तो जितने भी र्यूमर्स उठ रहे हैं सारे के सारे बकवास हैं। MunawarFaruqui अभी पूरी तरह सिंगल हैं, उनका फोकस सिर्फ और सिर्फ अभी अपना करियर होने वाला है, वो अपने बेटे पे ध्यान देने वाले हैं।
वो कोई भी अभी रिलेशनशिप या किसी लड़की के चक्कर में बिल्कुल भी अभी नहीं है। तो I hope इस जवाब के बाद जितने भी लोग इस तरह की कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज बनाते हैं, जब भी उनका किसी भी लड़की के साथ फ़ोटो आ जाता है तो उनको ये जवाब मिल गया होगा कि MunawarFaruqui अभी सिंगल है, उनका अभी किसी के साथ कुछ नहीं चल रहा। तो मेन मेन जो है यही तीन बात थी जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करना चाहते थे। जाते जाते MunawarFaruqui ने अपने फैंस के लिए और munawar की जनता, munawar के वॉरियर्स के लिए एक शायरी भी कही और उनके बारे में क्या कहा हम वो सुन लेते हैं और उसके साथ ही हम इस वीडियो को एंड करते हैं। तो आइए सुनते हैं।
और जनता, munawar की जनता, आई लव यू। आपको लगता है आपके लिए मेरे पास वक्त नहीं है, तो आपको एकदम सही लगता है, क्योंकि तुमने जो कांड कर दिया है मेरे पीठ पीछे तुम लोगों ने, जिसकी वजह से बुक ही नहीं कर सकते भाई को कोई, तो इतना बिजी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और थैंक यू सो मच। तो आप मुझे कांड कर दिया है मेरे पीछे, <laughs> उसकी वजह से मैं बहुत बिजी हूँ, लेकिन मैं जल्दी से फुर्सत में आ रहा हूँ आप लोगों के पास कुछ लेके आप लोगों के लिए। तो जनता को बहुत सारा प्यार है, पहली बात munawar की जनता और वॉरियर्स, तुम लोग बहुत बिल्ले लोग हो, कल्ट हो कल्ट में। तो मंजिल के नशे में, मंजिल के नशे में मैं घर छोड़ आया, वो मुझे नशे में देखकर घर ले आए।
सही बात है।
मंजिल के नशे में मैं घर छोड़ आया, वो मुझे नशे में देखकर घर ले आए। मैं अपनी जात से तंग सामान पीछे छोड़ आया, वो मेरे खाली कंधे देख रिश्तों का बोझ ले आए।
ओ वाह वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
तो सुना आपने, MunawarFaruqui जो हैं आजकल काफ़ी बिजी हैं और वो अपने फैंस और जितने भी उनके सपोर्टर्स हैं उनको बहुत ही दिल से प्यार करते हैं और उनके लिए जितना भी वो थैंकफुल होना चाहें वो उतना थैंकफुल हैं। तो बस इसी बात के साथ आज की हम इस वीडियो को एंड करते हैं। अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, हमारा एनालिसिस अच्छा लगता है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।